जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने daily current affairs की क्लास पर। आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं 14 March 2024 के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। दोस्तों सुबह के 6 बजे हैं और मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे कनेक्टेड हूँ। अब हर घर Current Affairs पहुँचने वाला है। दोस्तों यहाँ पर हम बात करें इस Current Affairs की विशेषताओं की तो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में क्लास मिलती है। सबसे कम समय में आपको क्लास प्रोवाइड की जाती है static gk के साथ और ये क्लास नंबर है 834। तो फ्रेंड्स बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं आज के Current Affairs को। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं कि जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं अभी घर पर हूं और एक बहुत ही दुखद समाचार है कि जो दादी जी हैं वो अब हमारे बीच में नहीं रही। तो साथियों हमने बहुत प्रयास किया, लेकिन दोस्तों एक उम्र के बाद व्यक्ति साथ छोड़ के जाता है, जो जीवन की सच्चाई है। और अब यहाँ पर मैं आपको कुछ दिनों तक Current Affairs जो प्रदान करूंगा वो आपको इस फॉर्मेट में प्रदान करूंगा जैसे मैं पहले प्रदान करता था, और जल्द ही कोशिश करूंगा कि मैं वापस से अपने स्टूडियो पर आकर के आपको यहाँ पर सामने आकर के पढ़ाऊं। तो दोस्तों यहाँ पर जिस प्रकार से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, हमारी जो क्वालिटी होगी पढ़ाने की वो वैसी ही रहेगी और साथ ही साथ हम इसी तरीके से आपको अभी जब तक इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं इसी तरीके से प्रदान करेंगे। तो दोस्तों आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, हर साल अब हैदराबाद स्वाधीनता दिवस ये कब मनाया जाएगा? When will Hyderabad Independence Day be celebrated every year? तो साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा 17 सितंबर, इसका सही उत्तर हो जाएगा। 17 सितंबर को क्या मनाया जाएगा? हैदराबाद इंडिपेंडेंस डे मनाया जाएगा। दोस्तों ये जो सूचना है गृह मंत्रालय के द्वारा प्रदान की गई है, यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा यह सूचना प्रदान की गई है कि 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाने की घोषणा की गई है। दोस्तों ये जो दिवस है ये शहीदों के लिए डेडिकेटेड है जिन्होंने हैदराबाद को आजाद कराने में एक इंपॉर्टेंट रोल निभाया है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। अब दोस्तों मैं आपको थोड़ा हैदराबाद की हिस्ट्री पे लेके चलता हूं। देखिए दोस्तों जब भारत आजाद हुआ था 15 अगस्त 1947 को, तो इसके बाद हैदराबाद में निजामों का शासन भी रहा है और ये शासन 13 महीनों तक रहा। और दोस्तों हमें इनको छुड़ाने के लिए, निजामों से इनके मुक्त कराने के लिए हमने एक ऑपरेशन चलाया था। इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन पोलो। इसमें पुलिस की कार्रवाई की गई, पुलिस एक्शन लिया गया और 17 सितंबर 1948 को हमने हैदराबाद को निजाम के शासन से मुक्त करा दिया। तो इस वजह से 17 सितंबर को जिन जिन्होंने आजाद कराया है तो उनकी भूमिका को याद करने के लिए हम 17 सितंबर को यहाँ पर इंडिपेंडेंस डे मनाएंगे हैदराबाद के लिए, ठीक है, हैदराबाद स्वाधीनता दिवस मनाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं हाल ही में घोषित किए गए बहुत सारे इंपॉर्टेंट दिवस की, जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एग्जाम में तो देखिए सबसे पहला है 25 नवंबर को, तो उत्तर प्रदेश में नो नॉन वेज डे के रूप में मनाया जाएगा, मैंने आपको Current Affairs में बताया था। दोस्तों 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है। हमारे चंद्रयान थ्री ने यहाँ पे लैंडिंग की थी मून पर। भारत यहाँ पे चौथा ऐसा देश बना था जिसने चंद्रमा पे लैंडिंग की और साउथ पोल पर लैंडिंग करने वाला भारत पहला देश बना था। देखिए 23 जनवरी को मनाया जाता है पराक्रम दिवस, सुभाष चंद्र बोस जी की याद पर मनाया जाता है। 11 फरवरी को समर्पण दिवस, डेडिकेशन डे के रूप में मनाया जाता है। 17 मार्च को हम इंस्पिरेशन डे मनाते हैं। 14 अप्रैल को समानता दिवस डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी की याद पर। भाला फेंक दिवस हम मनाते हैं 7 अगस्त को। नीरज चोपड़ा जी ने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया था भाला फेंक में, तो दोस्तों याद किया जाएगा इनके इस उपलब्धि के लिए। 14 अगस्त को मनाया जाएगा विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस। तो दोस्तों 11 सितंबर को क्या मनाया जाएगा? महाकवि दिवस मनाया जाएगा। अब साथियों यहाँ पे हैदराबाद की बात आई थी तो हैदराबाद से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण डेटा मैं आपको दे देता हूं। तो देखिए हैदराबाद जो है वो किस किसकी राजधानी है? तो तेलंगाना स्टेट की कैपिटल है, जो कि मूसी नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट झील देखने को मिलेगी, हुसैन सागर। तो यहाँ पर आपको हुसैन सागर झील देखने को मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे हम बात करें कि हैदराबाद की स्थापना करने का श्रेय किस व्यक्ति को जाता है, तो ये निजाम उल मुल्क आसफ जाह, इन्होंने हैदराबाद राज्य की स्थापना की थी। He was the founder of Hyderabad state. और दोस्तों यहाँ पे जो निजामों का शासन रहा है 1724 से लेकर 1948 तक 224 साल तक यहाँ पे शासन चला है। आइए फ्रेंड्स बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हाल ही में कौन बने हैं? Who has become the chairman of National Commission for Scheduled Caste? तो दोस्तों शेड्यूल्ड कास्ट के लिए अभी यहाँ पर किशोर मकवाना, याद रखिएगा कौन, किशोर मकवाना को अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप मकवाना जी को टेबल पर बैठे हुए देख पा रहे हैं। तो दोस्तों मकवाना जो है इनके बारे में हम जानें तो भाजपा की एक यूनिट है गुजरात में, वहां पर ये संयुक्त प्रवक्ता के रूप में कार्य कर रहे हैं, ये स्पोक्स पर्सन की तरह काम कर रहे हैं और ये प्रेजेंट में जर्नलिस्ट भी हैं और बहुत सारी पुस्तकों को इन्होंने लिखा भी है। तो दोस्तों किशोर मकवाना को यहाँ पे बनाया गया है अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष। देखिए दोस्तों इनकी कुछ प्रमुख पुस्तकें हैं जो मैं आपको बता दूं। तो पहली पुस्तक है स्वामी विवेकानंद सफलता नो मंत्र, सामाजिक क्रांति ना महानायक डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर। इनके द्वारा लिखी गई कुछ महत्वपूर्ण बुक्स हैं।
अब दोस्तों बात यहाँ पे आई है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की, तो इसके बारे में भी हम यहाँ पे समझ लेते हैं। इसका गठन कब हुआ है? 2004 19 फरवरी को इसका गठन हुआ है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक निकाय है। अनुसूचित जातियों के शोषण के विरुद्ध जो भी चीजें होती हैं, तो दोस्तों उद्देश्य यही है कि अनुसूचित जाति के जो शोषण किया जाता है उसे हटाना और उनको सुरक्षा प्रदान करना, इसके लिए सोल्यूशन प्रदान करना। अब दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आपसे पूछा जा सकता है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में अनुच्छेद 338 आर्टिकल 338 में बताया गया है। इसमें हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन शामिल होता है, तो इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं, एक वाइस चेयरपर्सन होते हैं और तीन एडिशनल, तीन अतिरिक्त मेंबर इसमें शामिल होते हैं। और दोस्तों जो राष्ट्रपति होता है यहाँ पर इनके कार्यकाल को निर्धारित कर सकता है, इनकी सेवा की शर्तें निर्धारित कर सकता है। दोस्तों यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में डिस्कस कर लेते हैं जो आपसे पूछा जा सकता है। आर्टिकल नंबर 338 ए में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में बताया गया है। वहीं पे 338 बी में national commission for backward classes के बारे में बताया गया है। और आर्टिकल 17 इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बताया गया है कि जो छुआछूत है, जिसे हम बोलते हैं अस्पृश्यता, इसको समाप्त किया जाना चाहिए। ये आर्टिकल नंबर 17 में बताया गया है। आर्टिकल नंबर 46 में बताया गया है शेड्यूल कास्ट और जो भी समाज के अन्य कमजोर वर्ग हैं उनको यहाँ पर एजुकेशनल और इकोनॉमिक, शैक्षणिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देने के लिए हमें यहाँ पर प्रयास करते रहना चाहिए और उन्हें बचाना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे आर्टिकल 330 में लोकसभा में और आर्टिकल 332 में राज्यों की विधानसभा में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के रिजर्वेशन की बात कही गई है, आरक्षण की बात कही गई है। चलिए फ्रेंड्स आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। इरास्मस पुरस्कार 2024 हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? Who has been awarded the Erasmus prize 2024? तो दोस्तों इरास्मस पुरस्कार जो है अमिताभ घोष को प्रदान किया गया है 2024 का इरास्मस पुरस्कार। अब यहां पर आप इरास्मस पुरस्कार के जो विजेता हैं अमिताभ घोष, आप इन्हें देख पा रहे हैं। और इनके यहाँ पे हम बात करें अकल्पनीय की कल्पना, इस योगदान के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया है। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ है? ये कोलकाता वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं। दोस्तों अमिताभ घोष की अगर हम बात करें तो ये इंग्लिश के पहले लेखक है जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र का सर्वोच्च पुरस्कार कहा जाता है, लिटरेचर में सबसे बड़ा पुरस्कार कहा जाता है। अभी मैंने आपको बताया था कि राम भद्राचार्य और गुलजार साहब को यहाँ पर पुरस्कार दिया गया है, ज्ञानपीठ पुरस्कार। Current affairs में हमने पढ़ा था, इनको 54 नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है। दोस्तों अमिताभ घोष की हम बात करें तो 1989 में द शैडो लाइंस रचना के लिए अंग्रेजी भाषा का इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था 1989 में। और इनकी कुछ प्रमुख पुस्तकें हैं the shadow lines, the glass palace.
अब यहाँ पे इरास्मस पुरस्कार की बात कर लेते हैं परीक्षा संजीवनी में। तो देखिए कब स्टार्ट हुआ है, 1958 में स्टार्ट हुआ है और यहाँ पर प्रीमियम इरास्मियानम फाउंडेशन है जिसके द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है और ये फाउंडेशन आपको नीदरलैंड में देखने को मिलेगी। इसमें डेढ़ लाख यूरो पुरस्कार के रूप में दिया जाता है। ये किसे दिया जाता है? ये किसी व्यक्ति को भी दिया जा सकता है या किसी इंस्टीट्यूशन को पुरस्कार दिया जा सकता है जो कि यूरोप या फिर उसके बाहर सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में या फिर आर्ट के क्षेत्र में जिन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है उनको ये पुरस्कार दिया जाता है। हाल ही में प्रदान किए गए पुरस्कारों को डिस्कस करते हैं परीक्षा संजीवनी में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मिस वर्ल्ड 2024 की। तो यहाँ पर क्रिस्टलिना पिस्कोवा इन्होंने इस पुरस्कार को जीता है और ये बिलोंग करती हैं चेक रिपब्लिक देश को। देखिए ऑस्कर पुरस्कार किसने जीता है? ओपेनहाइमर ने जीता है सबसे बेस्ट पिक्चर का। टोटल सात अवार्ड मिले हैं इनको अभी, ठीक है। देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि खसरा और रूबेला चैंपियन पुरस्कार इस साल किससे दिया गया है, तो भारत को प्रयासों के लिए, भारत के एफर्ट्स के लिए यहाँ पे सम्मानित किया गया है। जोया अख्तर और अस्मा खान को इंडिया यूके अचीवर सम्मान से सम्मानित किया गया है। आइए बढ़ते दोस्तों चौथे महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा। गोरसम कोरा महोत्सव हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? Gorsam Kora festival is celebrated in which state? तो दोस्तों ये जो फेस्टिवल है अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। कहां पे मनाया गया? अरुणाचल प्रदेश में ये फेस्टिवल मनाया गया है। देखिए अरुणाचल प्रदेश में जिला है, इस जिले का नाम है तवांग जिला। वहां पर आपको जेमी थांग देखने को मिलेगा। वहां पे मनाया गया है अरुणाचल प्रदेश दिवस। अरुणाचल प्रदेश में यह दिवस मनाया गया, फेस्टिवल मनाया गया, गोरसम कोरा फेस्टिवल। तो दोस्तों ये जो फेस्टिवल है ये भारत और भूटान के बीच में जो रिलेशन है, जो दोस्ती है, ये इसको भी रिप्रेजेंट करता है। देखिए इसकी थीम क्या है? जीरो वेस्ट फेस्टिवल इस बार इसकी थीम रखी गई है। अब दोस्तों बात यहाँ पे फेस्टिवल्स की आई है और मैं आपको रिवीजन ना कर रहा हूँ परीक्षा संजीवनी में तो हो ही नहीं सकता। आइए डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला है थाई पूसम त्योहार जो कि तमिलनाडु राज्य में मनाया गया। डेजर्ट फेस्टिवल 2024 जैसलमेर राजस्थान में सेलिब्रेट किया गया। गोले मेला महोत्सव उधमपुर जम्मू कश्मीर में। ममनी खाद्य महोत्सव ये लद्दाख में मनाया गया। मोनलम चेनमो महोत्सव 2023 ये लद्दाख में सेलिब्रेट किया गया है। साथियों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि 12 मार्च से आपका भारत का भूगोल का जो फाउंडेशन बैच है वो स्टार्ट हो चुका है। आप इस फाउंडेशन बैच में जल्द से जल्द एनरोल कर लें ताकि आप लाइव सेशन ले पाएं। हालांकि अगर आप लाइव सेशन नहीं ले पाते तो आपको यहाँ पर रिकॉर्डेड सेशन भी देखने को मिलेगा।
आपने राजेश सर को पढ़ाते हुए देखा है, हर चीजें मैप से कनेक्ट करके कराते हैं। तो दोस्तों इस बैच को आप रजिस्टर करा सकते हैं। इसके अलावा अयाज सर आपको लगातार मैथ्स की क्लास दे रहे हैं डेली सुबह 10 बजे एप्लीकेशन पर। तो फाउंडेशन बैच आप इनका ज्वाइन कर सकते हैं। आपका पूरा बेसिक से एडवांस तक ही मैथ्स क्लियर करेंगे भारत के सभी एग्जाम्स के लिए। और ये सारी क्लासेस आपको Studykar Application पर उपलब्ध कराई गई हैं। स्टडी कर को डाउनलोड करिएगा, Courses में जाकर के रजिस्टर कर लीजिएगा। और इस क्लास की जो Pdf है आपको daily current affairs सेक्शन पर मिल रही है, डेली वहां पर अपडेट हो जाती है। Raja Gupta Current Affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लेना for important news and updates. और दोस्तों चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो don't forget to subscribe, like, share and comment. आइए देखते हैं दोस्तों पांचवा महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपसे पूछा जा सकता है। हाल ही में पीएम मोदी जी ने कितने रेलवे स्टेशनों पर one station one product stall का उद्घाटन किया है? PM Modi has inaugurated one station one product stall at how many railway station? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है 205। 205 रेलवे स्टेशनों पर one station one product stall का उद्घाटन किया गया है पीएम मोदी जी के द्वारा। ठीक है, याद रखिएगा वन स्टेशन वन प्रोडक्ट के तहत, इसे शॉर्ट फॉर्म में OSOP बोलते हैं। इसके अलावा दोस्तों 12 मार्च को पीएम मोदी जी ने 10 नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को भी हरी झंडी दिखा दी है। दोस्तों यहां पर जन औषधि केंद्रों का भी उद्घाटन किया गया है, जहां पर आपको सस्ती दरों पर दवा मिलेगी, क्वालिटी वाली दवा मिलेगी। ये डिंडीगुल क्षेत्र है, इरोड है, तिरुचि है, पलक्कड़ रेलवे स्टेशन, यहां पर जन औषधि केंद्रों का भी उद्घाटन किया गया है। इसके अलावा चेन्नई सेंट्रल में एक रेल कोच रेस्तरां का भी उद्घाटन किया गया है। अब दोस्तों बात यहाँ पे OSOP की आई है, यानी one station one product scheme की। तो आइए जानते हैं इसके बारे में, आखिर इसे क्यों स्टार्ट किया गया। आप यहाँ पर एक देख पा रहे हैं एक महिला को जो यहाँ पर आपको देखने को मिल रही हैं। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि रोजगार सृजन किया जाएगा और दूसरा उद्देश्य है वो उस क्षेत्र का कोई स्थानीय प्रोडक्ट है तो उसे पहचान मिलेगी वन स्टेशन वन प्रोडक्ट के तहत, और साथ ही साथ जो हमारा डोमेस्टिक मार्केट है वो भी बढ़ेगा। तो दोस्तों इसमें वोकल फॉर लोकल को बढ़ावा देने के लिए इसे लॉन्च किया गया है। दोस्तों स्थानीय लोगों को देश भर में अपने जो इंडिजीनियस प्रोडक्ट हैं, जो उनके स्वदेशी उत्पाद हैं, उन्हें बेचने के डिजाइन किया गया है, समझ गए। और दोस्तों पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इसकी शुरुआत 2022 में की गई थी और यहाँ पर जो भी पात्र है आवेदक को बहुत ही मिनिमम फीस देनी पड़ती है। रेलवे के पास केवल एक हजार रुपये उन्हें डिपॉजिट करना पड़ता है 15 दिन की अवधि के लिए, और उनको एक आस्था स्टॉल या फिर कियोस्क आवंटित किया जाता है जहां पर वो अपने प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं।
अब दोस्तों बात यहाँ पे वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की आई है, तो पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो 2019 में शुरू की गई थी, ये भी याद रखिएगा। इन सभी ट्रेनों की जो मैक्सिमम स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर है। इसमें बहुत सारी अत्याधुनिक सुविधाएं प्रदान की गई हैं। और पहली वंदे भारत जो चली थी बनारस से दिल्ली तक, पहली वंदे भारत चली थी। और ट्रेन की जो पहली महिला ड्राइवर है वंदे भारत की, वो है सुरेखा यादव जी। दोस्तों आज की नॉलेज की फैक्ट्री में हम आपसे डिस्कस करेंगे कुछ महत्वपूर्ण दिवस साल के। आइए देखते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? 9 जनवरी को। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को। राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को। वर्ल्ड कैंसर डे 4 फरवरी को। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हाल ही में मनाया गया 8 मार्च को। वर्ल्ड टीबी डे अभी आने वाला है, 24 मार्च को मनाया जाता है। फेफड़ों में जो है यहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का अटैक हो जाता है, बैक्टीरिया अटैक कर देते हैं, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम का बैक्टीरिया, उसकी वजह से आपको टीबी होता है। और वर्ल्ड हेल्थ डे 7 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल को, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 3 मई को मनाया जाता है। आइए बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। छठवां प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। समुद्री सुरक्षा बेल्ट 2024 अभ्यास में कौन सा देश हाल ही में शामिल हुआ है? Which country has joined the Maritime Security Belt 2024 exercise? तो दोस्तों इसमें तीन देश शामिल हुए हैं, ये है रशिया, ईरान और चाइना। क्या नाम है? रशिया, ईरान और चाइना समुद्री सुरक्षा बेल्ट 2024 अभ्यास में शामिल हुए हैं। और दोस्तों यह एक प्रकार की नौसैनिक जहाज यानी नौसैनिक अभ्यास है। और कहां पर हो रही है? ओमान की खाड़ी में हो रही है, संयुक्त सैन्य अभ्यास हो रहा है, समुद्री सुरक्षा belt, maritime security belt exercise हो रहा है। दोस्तों इसका एक और उद्देश्य है, जो समुद्री लुटेरे, अभी आप देख पा रहे हैं बहुत सारी घटनाएं हो रही हैं, समुद्री लुटेरे जहाजों पर अटैक कर रहे हैं और जो वहां पर गुड्स होता है उसे क्या कर लेते हैं, वो यहाँ पर हथिया लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे समुद्री लुटेरों के द्वारा जो पकड़े गए जहाज हैं उनको छुड़ाने का भी अभ्यास किया जा रहा है। तो दोस्तों अरब सागर के ओमान की खाड़ी में इसका आयोजन किया जा रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। इसका लक्ष्य है जो समुद्री आर्थिक गतिविधियां हैं, बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज हैं, तो ये देश मिलकर के यहाँ पे इसे सुरक्षित करना चाहते हैं। अब दोस्तों ये आप देख पा रहे जगह, ये गल्फ ऑफ ओमान है, ओमान की खाड़ी है, ये पर्सियन गल्फ है, यहीं पर इस अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों ओमान की खाड़ी को हम मकरान की खाड़ी के रूप में भी जानते हैं और अरब सागर में आपको ये देखने को मिलेगा।
अब दोस्तों बात यहाँ पे अभ्यास की आई है तो परीक्षा संजीवनी में मैं आपको इंपॉर्टेंट अभ्यास भी रिवाइज करा देता हूँ। तो देखिए भारत और थाईलैंड के बीच में जो अभ्यास होता है यह अभ्यास अयुत्या है, ठीक है। डेजर्ट साइक्लोन भारत और यूएई के बीच में होता है। विनबैक्स अभ्यास भारत और वियतनाम, प्रस्थान अभ्यास भारतीय नौसेना के द्वारा किया जाता है। आइए बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन जो आपसे पूछा जा सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हाल ही में पीएम मोदी जी ने पुनर्विकसित कोचराब आश्रम का उद्घाटन किया, ये किस राज्य में आपको देखने को मिलेगा? तो दोस्तों जो कोचराब आश्रम है ये आपको गुजरात स्टेट में देखने को मिलेगा, गुजरात राज्य में देखने को मिलेगा। इसे वापस से रीडेवलप किया गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसका उद्घाटन पीएम मोदी जी के द्वारा किया जा रहा है। तो दोस्तों 12 मार्च को दांडी मार्च के यहाँ पर 94 नंबर की वर्षगांठ मनाई गई और इसी अवसर पर आपको गुजरात के अहमदाबाद में देखने को मिलेगा पुनर्विकसित कोचराब आश्रम और इसका इनोग्रेशन किया गया पीएम मोदी जी के द्वारा। दोस्तों बात यहाँ पे दांडी मार्च की आई है तो मैं आपके हिस्ट्री के सवालों को मजबूत कर देता हूं जो आपसे पूछा जा सकता है। अब आपको डेट याद रखना है, जो दांडी मार्च था वो 12 मार्च को निकाला गया था। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं महात्मा गांधी जी और उनके सहयोगी जो हैं ये दांडी मार्च कर रहे हैं और 6 अप्रैल 1930 तक चला है। दोस्तों अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से नवसारी से नवसारी के दांडी तक 300 यानी 386 किलोमीटर की इन्होंने यात्रा की थी। इसमें टोटल 81 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। दोस्तों कोचराब आश्रम के बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जब गांधी जी 1915 में पहली बार दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे तब इस आश्रम की स्थापना की गई थी। और दोस्तों अहमदाबाद के बाहरी इलाके में जगह है कोचराब गांव, यहीं पर स्थित है। इसे सत्याग्रह आश्रम के नाम से भी जाना जाता है, दूसरा नाम इसे कहा जाता है। महात्मा गांधी जी ने यहाँ पे लगभग डेढ़ साल तक समय बिताया है। आइए बढ़ते दोस्तों आठवें प्रश्न की तरफ। आठवां क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। धूम्रपान निषेध दिवस 2024 हाल ही में कब मनाया गया? When is no smoking day 2024 observed? तो दोस्तों अभी 13 मार्च को मनाया गया, कल ही धूम्रपान निषेध दिवस मनाया गया। और दोस्तों मार्च के जो दूसरा बुधवार होता है, यानी कि मार्च महीने का जो भी सेकंड वेडनेसडे होगा उस दिन ये धूम्रपान निषेध दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों इस वर्ष जो है 13 मार्च को ये दिन आ रहा है, ये आ चुका है, इस वजह से धूम्रपान निषेध दिवस मनाया गया। आप सभी को पता है स्मोकिंग कितना खतरनाक होता है, इसके जो बहुत सारे हेल्थ जो हार्मफुल हेल्थ इफेक्ट्स हैं, हार्मफुल इफेक्ट्स हैं, और उनके बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए धूम्रपान निषेध दिवस मनाया जाता है। आपको कैंसर हो सकता है, फेफड़ों का कैंसर हो सकता है और आपकी जान जा सकती है, इसके बारे में लोगों को अवेयर किया जा रहा है। देखिए 2024 की थीम क्या है? तंबाकू उद्योग के हस्तक्षेप में हस्तक्षेप से बच्चों की रक्षा करना इसकी थीम है, ठीक है। और इस दिवस को मनाने की शुरुआत 1984 में हुई है।
चलिए फ्रेंड्स आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन। आशा करता हूं कि आपको हर बात समझ में आ रही होगी और क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आइए बढ़ते हैं। भारत शक्ति अभ्यास हाल ही में कहां पर आयोजित किया गया? Where has Bharat Shakti exercise been held? तो भारत शक्ति अभ्यास का आयोजन किया गया पोखरण राजस्थान में, इसका आयोजन किया गया। कहां पर? पोखरण राजस्थान में। दोस्तों 12 मार्च 2024 को भारत शक्ति अभ्यास का आयोजन किया गया है और ये एकीकृत त्रिसेवा अभ्यास है। दोस्तों यहाँ पर क्या किया जा रहा है? तो दोस्तों जो स्वदेशी रूप से निर्मित रक्षा उपकरण है, जो डिफेंस इक्विपमेंट है, उसका डेमोन्स्ट्रेशन किया जा रहा है कि भारत के पास कौन-कौन सी अत्याधुनिक हथियारें हैं, उसका प्रदर्शन किया जा रहा है, दुनिया को मैसेज दिया जा रहा है। और दोस्तों अब तक का ये सैन्य जो है सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास है, अब तक का ये देश में आयोजित किया जाने वाला सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास है, जो कि भारतीय सेना के द्वारा, भारतीय थल सेना के द्वारा, इंडियन आर्मी के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों आइए यहाँ पे डिस्कस करते हैं करंट डिफेंस चीफ के बारे में, वर्तमान रक्षा प्रमुख के बारे में। तो जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं सेकंड नंबर के, ये है अनिल चौहान जी, ठीक है। पहले बिपिन रावत जो हमारे बीच में नहीं रहे। थल सेना अध्यक्ष हैं दोस्तों जनरल मनोज पांडे जी। नौसेना स्टाफ के जो प्रमुख है एडमिरल आर हरि कुमार हैं। वायुसेना प्रमुख की हम बात करें तो ये है air chief marshal Vivek Ram Chaudhari. दोस्तों आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आप सभी के सामने रहा। हाल ही में सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? Who has been appointed vigilance commissioner recently? Important question है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो ए एस राजीव साहब जी को सतर्कता आयुक्त के रूप में हाल ही में अपॉइंट किया गया है। आप यहाँ पे ए एस राजीव जी को देख पा रहे हैं, ये सतर्कता आयुक्त यानी विजिलेंस कमिश्नर के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। और जो भी अपॉइंटमेंट होती है विजिलेंस कमिश्नर की, देश के प्रेसिडेंट के द्वारा होती है, जो वर्तमान में है द्रौपदी मुर्मू जी। इन्होंने यहाँ पर इनकी अपॉइंटमेंट की है, नियुक्ति दी है। दोस्तों इनका कार्यकाल अगर मैं आपसे पूछूं कितने वर्ष का होगा, तो फोर इयर्स का, चार साल का इनका कार्यकाल होगा, या फिर पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी प्राप्त कर लिया जाए वो इनका कार्यकाल होता है। दोस्तों अब बात आपके सामने आ रही होगी कि सीवीसी होता क्या है, तो मैं आपको समझाता हूं पूरा डिटेल से। सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर यानी निगरानी रखने वाला आयोग, जो भ्रष्टाचार को रोकने का काम करता है, ये एक एंटी करप्शन गवर्नमेंट बॉडी है, ठीक है। दोस्तों इसकी जो स्थापना की गई है, के संथानम समिति ने सजेशन दिया था, उनकी सिफारिश पर की गई है 11 फरवरी 1964 को। और दोस्तों 2003 में यहाँ पर केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम पेश किया गया था और उसके तहत इसे स्टैट्यूटरी बॉडी का दर्जा दिया गया है। दोस्तों संविधान में इसके बारे में उल्लेख नहीं है, लेकिन पार्लियामेंट ने एक्ट पेश किया गया, पे, पेश किया था, उसके तहत वैधानिक दर्जा दिया गया है। अब दोस्तों प्रेजेंट में सतर्कता आयुक्त कौन है, तो है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जी।
हाल ही में कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां हैं, उसे मैं आपको बताने वाला हूं, ध्यान रखिएगा। तो एनएसजी के जो महानिदेशक है जिन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, दलजीत सिंह चौधरी हैं, ये एसएसबी के भी महानिदेशक हैं। एनटीपीसी के निदेशक हैं रविंद्र कुमार जी। पंजाब चुनाव आयोग के स्टेट आइकन है शुभमन गिल। दोस्तों यहाँ पे हमने 10 महत्वपूर्ण Current Affairs को कवर कर लिया है। अब हम ट्रिपल आर सेशन पर पहुंच गए हैं। कमेंट बॉक्स पर आप सभी आंसर देते चलिएगा। दिसंबर महीने के Current Affairs को यहाँ पर हम रिवाइज करने वाले हैं। आइए देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में किस भारतीय ने अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर सफल चढ़ाई की है? तो दोस्तों इनका नाम है शेख हसन खान। किस समूह के द्वारा इंडो एशियन न्यूज सर्विस 50.5 50.5% की हिस्सेदारी खरीद ली गई है? तो दोस्तों अडानी ग्रुप के द्वारा इसे खरीदा गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने की मंजूरी दी है? तो यहाँ पे 57 साइबर स्टेशन खोले जाएंगे। लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार हाल ही में किसे प्रदान किया गया है? तो भारत की स्पेस एजेंसी इसरो है, इसे प्रदान किया गया है। हाल ही में जेल महानिदेशक रूप में किसने पदभार को संभाला है? तो इनका नाम है महेश्वर दयाल। विश्व बास्केटबॉल दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 21 दिसंबर को वर्ल्ड बास्केटबॉल डे सेलिब्रेट किया जाता है। Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah ने किस देश के आमिर के रूप में शपथ ली है? तो दोस्तों एक कुवैत के आमिर बने हैं। भारत की पहली लाइव सुनवाई किस राज्य के हाईकोर्ट में शुरू हुई? मध्य प्रदेश में शुरू की गई है। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व में 10 ब्लैक टाइगर हैं, ये किस राज्य में स्थित है? ओडिशा राज्य में है। नेक्स्ट है महालक्ष्मी योजना किस राज्य में शुरू की गई? तो फ्रेंड्स याद रखिएगा तेलंगाना राज्य में महालक्ष्मी योजना स्टार्ट की गई है। दोस्तों कल था 13 मार्च 2024 और 13 मार्च 2024 से रिलेटेड मैं आपको महत्वपूर्ण Current Affairs रिवाइज करा देता हूं। आइए देखते हैं, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार, जिसे वास्तुकला क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, ये किसे प्रदान किया गया? तो रिकेन यामामोटो को प्रदान किया गया। दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश कौन सा है? तो भारत सबसे बड़ा हथियार आयातक देश के रूप में उभरा है। एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल की सर्विस क्वालिटी अवार्ड में एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बेस्ट हवाई अड्डा हाल ही में कौन सा चुना गया? तो दोस्तों दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट यहाँ पे सबसे बेस्ट हवाई अड्डा चुना गया है। असम सीएम डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ने सोनितपुर में कितने मेगावाट क्षमता की सोलर परियोजना का उद्घाटन किया है? 50 मेगावाट इसका राइट आंसर है।
सरदार रमेश सिंह अरोड़ा किस देश में पहले सिख मिनिस्टर बने हैं? तो दोस्तों पाकिस्तान में पंजाब प्रांत में ये पहले सिख मंत्री बने हैं। दिल्ली ग्रामोदय अभियान परियोजना का उद्घाटन किसने किया है? अमित शाह गृह मंत्री जी ने किया है। पीएम मोदी जी ने नमो ड्रोन दीदी स्कीम के तहत कितनी महिलाओं को ड्रोन सौंपे हैं? एक हज़ार ड्रोन सौंपे गए हैं। हाल ही में भारत के सबसे तेज आईपी एमपीएलएस राउटर का अनावरण किया गया। इसकी क्षमता कितनी है? 2.4 टीबीपीएस। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किस देश के राष्ट्रीय दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई? तो मॉरिशस में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई। हरियाणा के नए चीफ मिनिस्टर हाल ही में कौन बने? तो इनका नाम है नायब सिंह सैनी नाम है। दोस्तों यहाँ पे Lucent gk में पाँच महत्वपूर्ण साइंस के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो आपसे पूछे जा सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा, इन सभी प्रश्नों का उत्तर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। एक्सरे के बहुत अधिक संपर्क में आने से हमें कौन सा रोग हो सकता है? तो दोस्तों कैंसर रोग हो सकता है। किस प्रकार की तरंगे अंतरिक्ष के निर्वात में यात्रा करती हैं? तो दोस्तों जिन्हें किसी भी मीडियम की जरूरत नहीं होती है वो वैक्यूम में ट्रैवल करती हैं स्पेस में। तो दोस्तों ये हैं विद्युत चुंबकीय तरंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जिन्हें किसी भी मीडियम की जरूरत नहीं होती है। किस तरंग को फैलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, यानी इसको मीडियम की जरूरत होती तभी आगे बढ़ेंगी। तो दोस्तों ये है साउंड। साउंड जो हम बात कर रहे हैं इन्हें मीडियम की जरूरत होती है। जब आप स्पेस में कुछ भी बोलेंगे तो आपको सुनाई नहीं देगा क्योंकि वहां पे कोई मीडियम नहीं होता जिससे कि साउंड ट्रैवल कर सके। प्रकाश तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती हैं? तो प्रकाश तरंगे होती हैं अनुप्रस्थ तरंगे, इन्हें ट्रांसफर वेव्स कहा जाता है। एनोड किरणों की खोज किसने की है? तो एनोड रे की खोज की है यूजेन गोल्डस्टीन ने। दोस्तों 14 मार्च का अब आपका टेस्ट होने वाला है। आइए देखते हैं 14 मार्च के Current Affairs का टेस्ट लेते हैं। यहाँ पे 10 महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने आएंगे। लास्ट में रिवीजन करते हैं हमेशा की तरह। आइए देखते हैं आप कितना प्रश्न सही करते हैं। पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों मूसी नदी के किनारे हैदराबाद बसा हुआ है। धूम्रपान निषेध दिवस की शुरुआत कब की गई? 1984 में शुरुआत की गई। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अभी प्रेजेंट में कौन है? तो दोस्तों इनका नाम है अनिल चौहान। केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना कब की गई है? 1964 में सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की स्थापना हुई है। कोचराब आश्रम आपको किस राज्य में देखने को मिलेगा? तो गुजरात राज्य में कोचराब गांव में आपको देखने को मिलेगा। दांडी मार्च किस साल आयोजित किया गया था? तो 1930 में दांडी मार्च आयोजित किया गया था। पहली वंदे भारत ट्रेन किस वर्ष चली थी? 2019 में पहली वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत की गई थी।
दोस्तों, आज का सवाल है आप लोगों के सामने, हर साल हैदराबाद स्वाधीनता दिवस कब मनाया जाएगा? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि फरवरी महीने की जो Ebook है वो लॉन्च हो चुकी है, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, जो आपको हिंदी माध्यम में भी इंग्लिश माध्यम में भी प्रोवाइड की गई है, प्रिंटेबल फॉर्मेट में आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, ये तीनों मैगजीन अब आपके एप्लीकेशन पर उपलब्ध हैं, तो इसे भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। Studykar Application डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आप Ebook सेक्शन में जाएंगे, जहाँ पर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और daily current affairs की पीडीएफ को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर चलने का समय हो गया है, मिलेंगे हम आपको कल और आपको कुछ दिनों तक इसी प्रकार से वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा। बाकी हमारी पूरी जो टीम के अन्य सदस्य हैं वो आपको बाई फेस पढ़ाते रहेंगे और इम्पोर्टेंट वीडियो मैं आपको इसी फॉर्मेट में लाता रहूँगा। मैं पहले भी ऐसे वीडियोस बहुत सारे लाता रहा हूँ, शुरुआत मैंने ऐसी ही की थी, उसके बाद मैंने स्टूडियो का डेवलपमेंट किया था। दोस्तों, अभी समस्या की घड़ी है, आप सभी को मेरा साथ देना है। हम एक परिवार हैं, हम सभी मिल करके आगे बढ़ेंगे। और दोस्तों, कर्म भी करना है और हमें अपनी पूरी ड्यूटीज़ भी पूरी करनी है, क्योंकि आप सभी को पता है कि इतने सारे बच्चों का जो भविष्य है वो मुझसे भी जुड़ा हुआ है, तो हमें यहाँ पर रेगुलरिटी के साथ काम करना पड़ेगा आप लोगों के लिए। और मैं जहाँ भी रहूँगा, जिस मुसीबत में रहूँगा, आपके साथ जुड़ा रहूँगा, लगातार मेहनत करता रहूँगा, आप भी मेहनत करते रहना। जो भी मेरे से प्रयास होगा वो सारा कुछ मैं अपना हंड्रेड परसेंट देने का हमेशा आपके लिए तैयार रहूँगा, एफर्ट देता रहूँगा। दोस्तों, टेलीग्राम चैनल है Raja Gupta Current Affairs, आप इसे ज्वाइन कर लेना for important news updates. And यहाँ पर एप्लीकेशन पर आपको क्विज भी मिल जाता है और टेलीग्राम पर भी क्विज मिलता है, आप इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों, चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहें। अब दोस्तों चलने का समय हो गया, इजाजत दीजिए, फिर मिलेंगे इसी जोश और इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहें, मुस्कुराते रहें। और एक बार आप सभी कमेंट बॉक्स पे हमारी दादी माता जी के लिए आप सभी कमेंट कर दीजिएगा और उनकी आत्मा की शांति के लिए हम यहाँ पर दो मिनट का मौन भी रखेंगे। क्लास को बंद करने के बाद आप सभी अपनी अंतरात्मा में ही उनके लिए विचार कर लीजिएगा।